I S Johar की ये बात सुनकर जहां एक तरफ भारतीय अधिकारी और पाकिस्तानी अधिकारी चौंक गए, वहीं बेनज़ीर भुट्टो भी हैरान रह गईं। बेनज़ीर भुट्टो को समझ नहीं आ रहा था कि अब वो कहें क्या। किसी की ज़िंदगी की पूरी कहानी को केवल एक वीडियो में समेट देना मुश्किल है। मुश्किल है, नामुमकिन नहीं। आज मैं आपके लिए bollywood के जीनियस कॉमेडियन के नाम से मशहूर एक्टर I S Johar की ज़िंदगी की पूरी कहानी लेकर आया हूँ। फैक्ट्री में मजदूरी करने वाला एक मजदूर कैसे बन गया bollywood का जीनियस कॉमेडियन। भारत की मशहूर प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी को कैसे डरा दिया था I S Johar ने। क्या है I S Johar और पाकिस्तान की पूर्व प्रधानमंत्री बेनज़ीर भुट्टो का गजब किस्सा। क्यों I S Johar के अपने सगे भाई ने साजिश करके उन्हें जेल भिजवा दिया और आखिर में कैसे पागल होकर गुमनामी में मर गए I S Johar. इन तमाम सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ इस एक वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। I S Johar का जन्म 16 फरवरी सन 1920 को आज के पाकिस्तान यानी तब के हिंदुस्तान के पश्चिमी पंजाब के झेलम जिले के एक छोटे से कस्बे तालगंग की एक पंजाबी हिंदू फैमिली में हुआ था। कुछ कहते हैं कि I S Johar का पूरा नाम था इंद्रजीत सिंह जौहर और कुछ कहते हैं कि उनका पूरा नाम था इंदर सेन जौहर। I S Johar का पूरा नाम चाहे जो भी हो, मगर उनके माता-पिता के ना ही नाम के बारे में कोई जानकारी मिलती है ना ही काम के बारे में। हाँ, इतना तय है कि I S Johar के परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक थी, क्योंकि उसी ज़माने में I S Johar ने डबल एम ए किया था, पहले इकोनॉमिक्स में, उसके बाद पॉलिटिकल साइंस में। I S Johar ने एक मशहूर मैगजीन को दिए अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि उनका एक जुड़वा भाई था जो बिल्कुल उन्हीं की तरह दिखता था और इस बात का वो बहुत नाजायज़ फ़ायदा उठाता था। I S Johar बताते हैं कि कई बार ऐसा होता कि गलती वो करता मगर फिर उन्हें फंसा देता और उसकी गलती की सज़ा I S Johar को भुगतनी पड़ती। कॉलेज में फर्स्ट आए I S Johar, मगर कन्वोकेशन के दिन डिग्री और अवार्ड उसे मिल गया। एक बार तो उसने कोई जुर्म कर दिया जिसके कारण थाने में उसके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करा दी गई। उसने फिर से I S Johar को फंसा दिया जिसके कारण पुलिस ने I S Johar को ही मुजरिम समझ उन्हें जेल में बंद कर दिया। यहाँ तक कि I S Johar जिस लड़की से बचपन से प्यार करते थे उस लड़की से उसने I S Johar के हमशक्ल होने का फ़ायदा उठाते हुए I S Johar बनकर शादी कर ली।
I S Johar के मुताबिक अपने हमशक्ल भाई की ऐसी ही दुष्टताओं के कारण उनके अपने भाई के साथ संबंध बिल्कुल अच्छे नहीं थे। एमए की पढ़ाई के बाद I S Johar ने एलएलबी की पढ़ाई करनी शुरू कर दी। एलएलबी की पढ़ाई के दौरान ही I S Johar को दोस्तों के साथ मिलकर फिल्में देखने का चस्का लग गया। हाँ, I S Johar और उनके दोस्तों के बीच एक फ़र्क था। उनके दोस्त फिल्म को मनोरंजन की तरह देखते देखकर भूल जाते, मगर I S Johar के दिल पर फिल्में बड़ा गहरा असर डालती थी। फिल्में देखकर उनका भी मन फिल्में बनाने को कहता। इस विचार के तहत ही उन्होंने गुप्त रूप से ऐसी कई कहानियां लिख डाली जिन पर उनके मुताबिक फिल्में बनाई जा सकती थी। कुछ समय बाद लॉ कंप्लीट होने पर उनके घर वालों ने उनकी शादी कर दी रम्मा बेन से। अपनी शादी के कुछ दिनों बाद I S Johar अपने एक रिश्तेदार की शादी में शिरकत करने के लिए पूरे परिवार के साथ लाहौर से पटियाला आए। अभी वो पटियाला में ही थे कि अचानक भारत पाकिस्तान के बंटवारे का ऐलान हो गया और पूरा पश्चिमी पंजाब मजहबी दंगों की आग में भड़क उठा। I S Johar ने दो तीन दिनों बाद अखबार में खबर पढ़ी कि लाहौर का मशहूर शाह आलमी बाजार, जहां उनका घर हुआ करता था, उसे पूरा फूंक दिया गया है। अफसोस की बात, I S Johar फिर दोबारा अपने घर कभी नहीं जा सके। अब परिवार का खर्चा चलाना था। I S Johar ने अपने परिवार को दिल्ली में छोड़ा और खुद कुछ पैसे कमाने के लिए जलंधर चले गए। उनकी वकालत की डिग्रियां भी उनके घर के साथ धू-धू करके जल चुकी थी, इसलिए वकालत भी नहीं कर सकते थे। इसलिए I S Johar ने जलंधर की एक फैक्ट्री में मजदूरी का काम करना शुरू कर दिया, मगर इस काम में उनका मन नहीं लग रहा था। I S Johar ने सोचा क्यों ना वो काम किया जाए जिसमें उनका मन लगता है, फिल्मों में काम। I S Johar पहुंच गए बंबई। बंबई में अपना खर्चा चलाने के लिए I S Johar ने एक ढाबे में काम करना शुरू कर दिया और सुबह शाम फिल्मों में काम पाने के सिलसिले में फिल्म स्टूडियोज के चक्कर काटने लगे। एक दिन उनकी मुलाकात हुई डायरेक्टर रूप के शोरी से। रूप के शोरी I S Johar के व्यक्तित्व और उनकी दुख भरी कहानी से बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने I S Johar से अपनी लिखी हुई कोई कहानी उन्हें सुनाने को कहा। I S Johar ने जो कहानी उन्हें सुनाई वो कहानी रूप किशोरी को इतनी भाई कि उन्होंने उस पर एक फिल्म बनाने का फैसला कर लिया। रूप किशोरी ने I S Johar की लिखी स्क्रिप्ट पर एक फिल्म बनाई जिसका नाम था एक थी लड़की। ये फिल्म साल 1950 में रिलीज हुई थी। इसमें I S Johar ने एक छोटा सा रोल भी निभाया था।
ये फिल्म हिट हुई, जिससे I S Johar की हिम्मत बढ़ी। उन्होंने साल उन्नीस सौ बावन में रिलीज़ होने वाली फिल्म श्रीमती जी से bollywood में अपना डायरेक्शनल डेब्यू किया। ये भी हिट हुई। उनके दोस्त डायरेक्टर बी आर चोपड़ा ने उनसे कहा कि उनकी फिल्में एक के बाद एक लगातार फ्लॉप हो रही हैं, जिससे निराश होकर अब वो फिल्म मेकिंग छोड़ने वाली हैं। इस पर I S Johar ने उन्हें दिलासा देते हुए अपनी लिखी हुई एक स्क्रिप्ट उन्हें दी, जिस पर बी आर चोपड़ा ने एक फिल्म बनाई जो कि साल उन्नीस सौ तिरपन में रिलीज़ हुई, जिसका नाम था अफसाना। ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई। इस फिल्म से बी आर चोपड़ा का डूबता फिल्म कैरियर उबर गया। दिलचस्प तथ्य ये है कि इस फिल्म की कहानी I S Johar ने अपनी और अपने दुष्ट हमशक्ल भाई की कहानी से इंस्पायर होकर लिखी थी। I S Johar के दिल में बंटवारे का दर्द नासूर बनकर अब तक हरा था। I S Johar ने भारत पाकिस्तान बंटवारे पर ही एक फिल्म बनाई जो थी साल उन्नीस सौ चौवन में रिलीज़ होने वाली film Nastik. इस फिल्म का गाना देख तेरे इंसान की हालत क्या हो गई भगवान सुपरहिट साबित हुआ। इस फिल्म से bollywood में I S Johar की धाक जम गई। इसके बाद 50 के दशक में I S Johar ने शर्त, नागिन, बेवकूफ़, हम सब चोर हैं, एक गांव की कहानी, तेरी निशानी, दुर्गेश नंदिनी, शागिर्द और भीगी रात जैसी कई फिल्मों में काम किया। I S Johar एक वर्सेटाइल आर्टिस्ट थे। वो एक्टिंग भी करते थे, वो राइटिंग भी करते थे, वो डायरेक्शन भी करते थे, मगर उनकी पहचान बनी सिर्फ एक कॉमेडियन की, और इसके पीछे खुद I S Johar ही जिम्मेदार थे। I S Johar चाहे कितनी ही सीरियस फिल्मों में काम करते थे, लेकिन उनमें कॉमेडी का तड़का लगा ही देते थे। जैसे साल उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में उन्होंने एक फिल्म बनाई गोवा, जो कि गोवा के पुर्तगाल से आज़ाद होकर भारतीय गणराज्य में शामिल होने की घटना पर बनी थी। इतनी गंभीर फिल्म में भी उन्होंने कॉमेडी का ज़बरदस्त तड़का लगा दिया। अच्छा, पहले तो सेंसर बोर्ड ने इस फिल्म के नाम गोवा पर ही आपत्ति कर दी। सेंसर बोर्ड का मानना था कि भले ही गोवा पुर्तगाल से आज़ाद होकर भारत में शामिल हो चुका है, मगर फिर भी इससे भारत और पुर्तगाल के संबंध खराब हो सकते हैं। इसलिए I S Johar ने इस फिल्म का नाम जौहर महमूद, चूंकि इस फिल्म में उनके साथ महमूद भी थे, इसलिए जौहर महमूद इन गोवा कर दिया। Johar Mehmood in Goa superhit साबित हुई। इस फिल्म का गाना चले हैं ससुराल बहुत हिट हुआ। इस फिल्म की सफलता के बाद I S Johar को अपने नाम की फिल्में बनाने का चस्का लग गया। लिहाजा इसके बाद उन्होंने Johar Mehmood in Hong Kong, Johar in Bombay, Johar in Kashmir, Mera Naam Johar जैसी जौहर जौहर नाम वाली फिल्मों की झड़ी लगा दी।
इन सभी गंभीर विषयक फिल्मों में कॉमेडी का तगड़ा तड़का था। हाँ, ये बात ज़रूर है कि ये सभी फिल्में सुपर डुपर से भी ऊपर हिट साबित हुई। उस वक्त जौहर नाम का मतलब था फिल्म सुपरहिट होगी। 60 के दशक में फिल्म फेयर मैगजीन के हर इशू में एक सेक्शन होता था question box with I S Johar. इसमें I S Johar अपनी सदाबहार व्यंग्य विनोद शैली में पाठकों के सवालों के चुटीले और चुभते हुए जवाब देते। कुछ सच्चे उदाहरण मैं आपको देता हूं। पाठक का सवाल, मैं पाकिस्तान जा रहा हूं, क्या सलाह देना चाहेंगे? जौहर का जवाब, हराम के काम से दूर रहे। पाठक का सवाल, आशावादी किसे कहते हैं? जौहर का जवाब, जो सिगरेट जलाने से पहले ही आपसे माचिस मांग ले। पाठक का सवाल, पुलिस हमेशा देरी से क्यों आती है? जौहर का जवाब, क्योंकि पुलिस हमेशा उसी की मदद करती है जो अपनी मदद खुद करता है। पाठक का सवाल, लखनऊ में गाली देने से पहले आप क्यों लगाती हैं? जौहर का जवाब, इज्जत बढ़ाकर गिराने के लिए। पाठक का सवाल, अच्छा नेता किसे कहते हैं? जौहर का जवाब, जो चुनाव से पहले आपसे हाथ मिलाए और चुनाव के बाद आपका भरोसा हिलाए। वैसे नेता और चुनाव की बात हुई तो एक बात आपको बताऊं कि I S Johar को फिल्मों में काम करने के अलावा जिस चीज़ में सबसे ज़्यादा रुचि थी वो थी राजनीति। I S Johar अक्सर देश की राजनीति में होने वाले घटनाक्रमों पर अपनी टीका टिप्पणी करते रहते थे और अक्सर अपनी फिल्मों में सरकार के गलत फैसलों की व्यंग्यात्मक आलोचनाएं भी करते रहते थे। साल 1970 में रिलीज़ होने वाली फिल्म जॉनी मेरा नाम में पहला राम, दूजा राम और तीजा राम के रूप में निभाया गया I S Johar का ये ट्रिपल रोल दर्शकों को बहुत पसंद आया, जिसके लिए I S Johar को फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला। साल 1971 के भारत पाक युद्ध के बाद जिस बांग्लादेश का जन्म हुआ, उस बांग्लादेश की आज़ादी पर I S Johar ने एक फिल्म बनाई जिसका नाम था जॉय बांग्लादेश। साल 1971 में भारत पाक युद्ध खत्म होने के बाद जब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जुल्फिकार अली भुट्टो शिमला समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए भारत आए तो अपनी बेटी बेनज़ीर भुट्टो को भी अपने साथ लाए। दिल्ली में भारतीय मंत्रियों और अधिकारियों से मुलाकात के बाद उन्होंने बम्बई में हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के कुछ दिग्गजों से भी मुलाकात की। इन्हीं दिग्गजों में शामिल थे I S Johar भी। I S Johar ने बेनज़ीर भुट्टो से हाथ मिलाया और फिर उनसे बोले, आप बहुत खूबसूरत हैं, क्या आप मेरी अगली फिल्म में काम करेंगी? I S Johar की ये बात सुनकर जहां एक तरफ भारतीय अधिकारी और पाकिस्तानी अधिकारी चौंक गए, वहीं बेनज़ीर भुट्टो भी हैरान रह गईं। बेनज़ीर भुट्टो को समझ नहीं आ रहा था कि अब वो कहें क्या। आखिर में उन्होंने I S Johar से बड़ी विनम्रता से कहा, मैं ज़िंदगी में एक्टिंग नहीं कुछ और करना चाहती हूँ।
साल 1975 में जब तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने देश में इमरजेंसी लगा दी, तब I S Johar ने उनके इस फैसले के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद कर दी। उन्होंने इमरजेंसी के दौरान सरकार द्वारा चलाए गए जबरन नसबंदी कार्यक्रम के खिलाफ नसबंदी नाम की एक फिल्म बनाई। ये सरकार के इस बेहुदा अभियान की खिलाफत करती एक व्यंग आलोचनात्मक फिल्म थी, जिसकी रिलीजिंग पर इमरजेंसी के दौरान सरकार ने रोक लगा दी। जब सरकार ने इस फिल्म के रिलीज होने पर बैन लगा दिया, तब I S Johar ने इंदिरा गांधी सरकार की खिलाफत करने के लिए इमरजेंसी, इंदिरा गांधी, संजय गांधी के खिलाफ बहुत सारे प्लेज लिखे और नुक्कड़ नाटकों की तरह जगह-जगह उनका मंचन करवाने लगे। एक के बाद एक करके सरकार ने इन सभी प्लेज पर भी बैन लगा दिया और इनके मंचन पर भी रोक लगा दी। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक I S Johar की इन विद्रोही हरकतों के कारण प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी उनसे घबराने लगी थी और उनसे बहुत चिढ़ती थी। इसीलिए उनके आदेश पर censor board committee I S Johar की फिल्मों पर कैंची चलाने के लिए कुछ अधिक ही उतावली रहती थी। यहाँ तक कि जब I S Johar ने सरकार की शराब नीति पर व्यंग करती फाइव राइफल्स नाम की एक फिल्म बनाई, तब भी कयास लगाए जा रहे थे कि इसे बैन कर दिया जाएगा। वैसे इस फिल्म में I S Johar ने एक कमाल का काम किया था। इस फिल्म में उन्होंने मशहूर एक्टर राजेश खन्ना और शशि कपूर के हमशक्लों से काम करवाया था, जिनमें से राजेश खन्ना के हमशक्ल का नाम उन्होंने रख दिया राकेश खन्ना और शशि कपूर के हमशक्ल का नाम उन्होंने रख दिया शाही कपूर। अब 80 का दशक शुरू हो चुका था और 80 के दशक की शुरुआत से ही bollywood में सरकार का प्रभाव बढ़ने लगा था। अमिताभ बच्चन और सुनील दत्त जैसे एक्टर्स अब bollywood में सरकार के प्रतिनिधि के तौर पे काम कर रहे थे। ऊपर से I S Johar के मजाकिया अंदाज और उनके बेखौफ बेलौस पने के कारण इंडस्ट्री में उनके चाहने वाले कम और उनसे चिढ़ने वाले ज़्यादा थे। इसीलिए एक खास प्रोपेगेंडा के तहत उन्हें फिल्म इंडस्ट्री से आइसोलेट किया जाने लगा। मशहूर न्यूज़पेपर दैनिक भास्कर की एक रिपोर्ट के मुताबिक उस वक्त इंडस्ट्री में ऐसे कई लोग थे जो I S Johar को पागल साबित करने की कोशिश कर रहे थे और इन्हीं कोशिशों के कारण I S Johar धीरे-धीरे bollywood की लाइमलाइट से दूर गुमनामी के अंधेरों में गुम हो गए और 10 मार्च साल उन्नीस सौ चौरासी को हार्ट अटैक पड़ने की वजह से इस दुनिया से रुखसत हो गई। जैसा कि मैंने पहले कहा था, I S Johar एक वर्सेटाइल आर्टिस्ट थे, मगर उनकी पहचान सिर्फ एक कॉमेडियन की बनी, लेकिन केवल कॉमेडियन की नहीं, bollywood के जीनियस कॉमेडियन की।